हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना है यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के संस्कृत का वायरल क्वेश्चन पेपर को लेके आ चुके हैं। अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले 2023 में, तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सभी प्रश्नों को अच्छी तरीके से पढ़ लेते, समझ लेते हैं ना, तो आपके बोर्ड एग्जाम में 2023 के एग्जाम में जो है ना काफ़ी सारे प्रश्न आज की क्लास से होने वाला है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं ना, ये सभी क्वेश्चन आपके लिए स्पेशली वायरल क्वेश्चन है, इसलिए आप जो है ना एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों, एग्जाम का समय काफ़ी नज़दीक है, इसीलिए ये वीडियो आपके लिए यहाँ पे तैयार किया गया है। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं ना, ये सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट लड़ेगा ही लड़ेगा। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक बिल्कुल एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करते हुए जाना है। और दोस्तों, आप कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप हमें लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है और आपको जो है ना सारा प्रश्न याद है। तो फ्रेंड, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों, जो भी विद्यार्थी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों, जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने से काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपको मिलेगा, जुड़ने के बाद ही पता चलेगा। इसलिए यहाँ पे आप जो है ना एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे लाइव चैट में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न जो आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट लड़ेगा ही लड़ेगा, इसलिए इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड, प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि महान से भी महान क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा या फिर देवता, और ऑप्शन सी और ऋषि या फिर दानव। तो फ्रेंड, महान से भी महान क्या होते हैं? आत्मा होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड, देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट लड़ेगा ही लड़ेगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ ईश्वर या फिर शरीर, और ऑप्शन डी आत्मा, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है मन। तो फ्रेंड, छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या होते हैं? आत्मा ही होते हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड, देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये भी प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड, प्रश्न एक रहा है कि नदियां समुद्र में कैसे मिलती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है नाम को छोड़कर या फिर रूप को छोड़कर, या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है नाम और रूप के साथ, या फिर ऑप्शन डी है नाम और रूप दोनों को छोड़कर। तो फ्रेंड है नदियाँ समुद्र में कैसे मिलती है? तो नाम और रूप को छोड़कर मिल जाती है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे, ठीक है। तो प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि किसकी विजय नहीं होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सत्य की या फिर असत्य की, और ऑप्शन सी है धर्म की या फिर सत्य और असत्य दोनों की। तो फ्रेंड हम आपको बता देते हैं असत्य की जो है ना कभी भी विजय नहीं होती है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए टॉप लेवल है और इस बार पूछे ही जाएंगे। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक। प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि सत्य में जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है ईशावास्य उपनिषद या फिर बृहदारण्यक उपनिषद या फिर मुंडक उपनिषद, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है कठोप उपनिषद। तो फ्रेंड जो सत्य में जयते हैं ना ये किस उपनिषद का मूल मंत्र है? तो मुंडक उपनिषद का मूल मंत्र है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छठा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ हिरणमय पात्र से या फिर रजतमय पात्र से या फिर मृण्मय पात्र से, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ताम्रमय पात्र से। तो फ्रेंड है जो सत्य का मुंह है ना किस पात्र से ढका हुआ है? तो हिरणमय पात्र से ढका हुआ है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि आलस कथा पाठ के रचयिता कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया विद्यापति या फिर महात्मा विदुर या फिर कृष्ण, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है आलस कथा पाठ के रचयिता कौन है वही आपको बताना है। तो आलस कथा पाठ की पाठ के जो रचयिता है ना दोस्तों विद्यापति है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि मैथिली भाषा के कवि कौन है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया राजशेखर, और ऑप्शन बी है विद्यापति या फिर दामोदर गुप्त, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है कालिदास। तो फ्रेंड है जो मैथिली भाषा के जो कवि है ना दोस्तों कौन है? विद्यापति, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीमियम प्रश्न है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वास्तविक आलसियों की संख्या कितनी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया पाँच या फिर छः, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ चार या फिर तीन। तो फ्रेंड है वास्तविक आलसियों की जो संख्या थी ना दोस्तों चार थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 10 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे बड़ा शत्रु कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया क्षमा या फिर आलस्य और ऑप्शन सी है क्रोध या फिर ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ लोभ। तो फ्रेंड है सबसे बड़ा जो शत्रु है ना कौन है, आलस्य है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। जो भी विद्यार्थी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा इसे प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेते हैं ना तो आपके बोर्ड एग्जाम में काफ़ी सारे प्रश्न इसी वीडियो से आने वाला है, इसीलिए क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराया कि आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया भारतीय संस्कार की या फिर न्याय योग की या फिर आत्मतत्व की या फिर सांख्य की। तो फ्रेंड है याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड है किसकी शिक्षा देते हैं, तो आत्मतत्व की शिक्षा देते हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 12 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चंद्र द्वितीय की या फिर चंद्रगुप्त की या फिर चंद्र किशोर की और ऑप्शन डी है चंद्रशेखर की। तो फ्रेंड ये जो विजय भट्टारिका है ना किसकी पत्नी थी वही आपको बताना है, तो चंद्र द्वितीय की पत्नी थी, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 13 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में 110% पूछे जाएंगे, तो इसको भी अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है, ठीक है। तो पंडित क्षमा राव द्वारा जो रचिता गया सत्याग्रह गीता है ना किसके द्वारा दर्शन किया गया था वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड महात्मा गांधी के द्वारा दर्शन मतलब प्रभावित था, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 14 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि गंगा देवी का समय क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ 14वीं सदी या फिर 8वीं सदी और ऑप्शन सी है 9वीं सदी या फिर 12वीं सदी। तो फ्रेंड है गंगा देवी का समय क्या है, तो 8वीं सदी है, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 15 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो ना बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया मैत्री है या फिर सुलभा या फिर देव कुमारी का और ऑप्शन डी है राम भद्रम्बा। तो फ्रेंड है याज्ञवल्क्य की पत्नी का नाम क्या है वही आपको बताना, तो मैत्रीय थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न जो कि टॉप लेवल के हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा। तो फ्रेंड है सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा था वही आपको बताना है, ठीक है। तो किसने क्या कहा था दोस्तों, दंडी ने कहा था, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट लड़ेगा ही लड़ेगा। तो इस प्रश्न को भी अच्छी तरीके से नोट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया छात्र या फिर ब्रह्मचारी या फिर धनुधारी, और ऑप्शन डी में आपका दिया अंत्यविश्वासी। तो फ्रेंड प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था, तो ब्रह्मचारी कहा जाता था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन संस्कृति की पहचान किससे होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया धर्मों से या फिर संस्कारों से या फिर कर्मों से, और ऑप्शन डी में आपका दिया धन से। तो फ्रेंड प्राचीन संस्कृति की जो पहचान होती है ना किससे होती है, ब्रह्मचार मतलब किससे होती है वही आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे चार गो ऑप्शन दिया गया है। तो जिन किससे होती है दोस्तों, संस्कारों से, संस्कारों से होती है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न बार बार पूछा गया है कि संस्कारों की कुल संख्या कितनी है। तो फ्रेंड संस्कारों की कुल संख्या सोलह है। और दोस्तों संस्कारों को कितने भागों में बांटा गया, तो संस्कारों को पांच भागों में वर्गीकृत किया गया है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि जन्म पूर्व कितने संस्कार है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सात या फिर पांच, और ऑप्शन सी है तीन, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है आठ। तो फ्रेंड है जन्म पूर्व कितने संस्कार है, तो जन्म से पहले तीन संस्कार है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि शैशव संस्कार कितने होते हैं, यानी कि शैशव संस्कार की संख्या कितनी है दोस्तों, छह है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य गृहस्थ जीवन में कब प्रवेश करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया विवाह संस्कार के पूर्व या फिर उपनयन संस्कार के बाद, और ऑप्शन सी है छोड़ क्रम के बाद या फिर विवाह संस्कार के साथ ही। तो फ्रेंड है मनुष्य गृहस्थ जीवन में क, मतलब कब प्रवेश करता है, तो विवाह संस्कार के साथ ही प्रवेश करता है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि अपनी उन्नति चाहने वाले को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड अपनी उन्नति चाहने वाले को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए, तो छह लोगों को त्याग देना चाहिए, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रूप की रक्षा किससे होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सत्य से या फिर योग से या फिर मिर्जिया से या फिर वृत्ति से। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा रूप की रक्षा किससे होती है, तो सत्य से होती है, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न को देखिएगा, यहाँ पे आपको बताना है कि नीति श्लोक का पाठ किस ग्रंथ से संकलित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे विदुर नीति से या फिर शुक्र नीति से या फिर नीति शतक से या फिर चाणक्य नीति दर्पण से। तो फ्रेंड है ये जो नीति श्लोक का पाठ है ना किस ग्रंथ से संकलित है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड विदुर नीति से संकलित है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 24 नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में 110% लड़ेगा ही लड़ेगा। यहाँ पे आपको बताना है कि पटना का इतिहास कितना पुराना है। तो फ्रेंड पटना का इतिहास कितना वर्ष का पुराना है, तो 2500 वर्ष पुराना, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न भी पूछे जाते हैं कि पटना का पुराना नाम क्या है। तो फ्रेंड पटना का पुराना नाम क्या है, पाटलिग्राम है, इसे आपको याद होना चाहिए। काफी इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि यूनान का राजदूत कौन था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया फाह्यान या फिर वेनसांग या फिर मेगास्थनीज और ऑप्शन डी है इतिसंग। तो फ्रेंड है यूनान का राजदूत कौन था वही आपको बताना है। तो यूनान का राजदूत कौन था दोस्तों, ये भी प्रश्न हम आपको काफी पढ़ा चुके हैं। तो मेगास्थनीज, मेगास्थनीज था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये मेगास्थनीज किसके समय में पटना आया था, तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में पटना आया था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 26 नंबर प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया बसंत ऋतु में या फिर वर्षा ऋतु में या फिर ग्रीष्म ऋतु में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है शरद ऋतु में। तो फ्रेंड ये जो कौमुदी महोत्सव है ना दोस्तों किस ऋतु में मनाया जाता है, तो शरद ऋतु में मनाया जाता है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 27 नंबर प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम में 110% पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि पटना नगर की पालिका देवी कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया शीतला देवी या फिर काली या फिर पटन देवी, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गौरी। तो फ्रेंड है पटना नगर की पालिका देवी कौन है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड पटना नगर की जो पालिका देवी है ना दोस्तों कौन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो पटन देवी है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है, ध्यान से देखिएगा, प्रश्न ये कराए कि सिखों के दसवें गुरु कौन थे। तो फ्रेंड सिखों के दसवें गुरु जो है ना दोस्तों कौन थे, गुरु गोविंद सिंह थे, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो पटना में हुआ था, इसे आपको याद होना चाहिए।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं आप उनतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि पाटलिपुत्र किस प्रांत की राजधानी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया बिहार की, या फिर केरल की, या फिर झारखंड की, और ऑप्शन डी में आपको दिया पश्चिम बंगाल की। तो फ्रेंड है ये जो पाटलिपुत्र थी ना किस प्रांत की राजधानी थी? तो फ्रेंड ये जो ना बिहार की राजधानी थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न भी आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि दामोदर गुप्त ने किस काव्य की रचना की। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया काव्य मीमांसा, या फिर मुद्रा राक्षस, या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया मृच्छकटिक, या फिर कुटनीतम। तो फ्रेंड ये जो दामोदर गुप्त जी थे ना किस काव्य की रचनाकार थे? तो कुटनी मत काव्य के रचनाकार थे, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री कौन थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है तिरुमलंबा, या फिर विजय डंका, या फिर सुलभा, और ऑप्शन डी है पंडित क्षमाराव। तो फ्रेंड है आधुनिक काल की जो संस्कृत कवित्री थी ना दोस्तों कौन थी? पंडित क्षमाराव थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि दक्षिण भारतीय संस्कृत लेखिका कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है शीला भट्टारिका, या फिर राम भद्रम्बा, या फिर देव कुमारी का, और ऑप्शन डी है सभी। तो फ्रेंड है दक्षिण भारतीय संस्कृत लेखिका कौन है वही आपको बताना है, ठीक है। तो, तो फ्रेंड शीला भट्टारिका भी है, राम भद्रम्बा भी है और देव कुमारी का भी, यानी कि ये सभी है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि शैशव संस्कार कितने हैं। तो फ्रेंड है शैशव संस्कार कितने हैं हम आपको पहले बताए तो छः है। और दोस्तों जन्म से पहले कितने संस्कार होते हैं, जन्म पूर्व कितने संस्कार तो तीन है, इसे आपको याद होना चाहिए। देखते हैं यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि अंत्येष्टि संस्कार कब होता है। तो फ्रेंड ये जो अंत्येष्टि संस्कार होते हैं ना मरने के बाद होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि संस्कार कितने हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सोलह, या फिर बारह, या फिर चौदह, और ऑप्शन डी में आपका दिया छः। तो फ्रेंड है संस्कार कितने हैं, तो संस्कारों की कुल संख्या सोलह है दोस्तों। और संस्कार को कितने भागों में बांटा गया है, तो संस्कार को जो है दोस्तों पांच भागों में वर्गीकृत किया गया है।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छत्तीस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि संस्कार प्राय कितने प्रकार के हैं। तो फ्रेंड संस्कार जो होते हैं ना दोस्तों कितने प्रकार के होते हैं, तो पांच प्रकार के होते हैं, जो कि हम आपको पहले ही बताए। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि विनय विनय को कौन मारता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको सुकीर्ति या फिर अपकीर्ति या फिर अकीर्ति और ऑप्शन डी है अनाकीर्ति। तो फ्रेंड विनय को कौन मारता है, तो अकीर्ति मारता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिन बुलाए कौन आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया सज्जन या फिर दुर्जन या फिर मूर्ख और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है बिन बुलाए कौन आते हैं, तो मूर्ख लोग आते हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि लक्ष्मी किसका वर्ण करती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया मूर्ख का या फिर उद्योगी पुरुष का या फिर लोभी का और ऑप्शन डी में आपका दिया क्रोधी का। तो फ्रेंड है ये लक्ष्मी किसका वर्ण करती है, तो उद्योगी पुरुष का वर्ण करती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि कर्मवीर कौन था। तो फ्रेंड ये कर्मवीर कौन था, तो यहाँ पे कौन था वही आपको बताना है। तो राम प्रवेश राम था, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि भीकन टोला गाँव कहाँ है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया उत्तर प्रदेश में या फिर झारखंड में या फिर बंगाल में या फिर बिहार में। तो फ्रेंड है ये जो भीकन टोला गाँव है ना दोस्तों कहाँ पे है, तो बिहार में है, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बयालीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि दलित ग्रामवासी पुरुष की कथा कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया कर्मवीर कथा या फिर आलस कथा और ऑप्शन सी है वैराग्य पथिक कथा या फिर विश्व शांति कथा। तो फ्रेंड है ये जो दलित ग्रामवासी पुरुष की कथा है ना दोस्तों कैसी कथा है, तो वही आपको बताना है। तो कर्मवीर कथा इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तैंतालीस नंबर प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि स्वामी दयानंद की शिक्षा की शुरुआत किस भाषा के माध्यम से हुई, काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड ये जो स्वामी दयानंद की शिक्षा की शुरुआत जो हुई थी ना दोस्तों किस भाषा से हुई थी, तो संस्कृत भाषा से हुई थी, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि स्वामी दयानंद ने किसकी रचना की, तो सत्यार्थ सत्यार्थ प्रकाश की रचना की, इसे आपको याद होना चाहिए। देखते हैं यहाँ पे चौवालीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये भी प्रश्न आपको बताना है कि स्वामी दयानंद ने किस नगर में आर्य समाज की स्थापना की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड स्वामी दयानंद ने जो है ना मुंबई शहर में आर्य समाज की स्थापना की थी, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पैंतालीस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था। तो फ्रेंड स्वामी दयानंद जी का जो जन्म हुआ था ना, कब हुआ था? 1824 ईस्वी में हुआ था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि गुजरात प्रदेश स्थित टंकारा ग्राम किसका जन्म स्थल है, ठीक है। तो फ्रेंड गुजरात स्थित टंकारा ग्राम जो है ना दोस्तों स्वामी दयानंद जी का जन्म स्थल है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये स्वामी दयानंद ने कैसा काम किया था? तो समाजोद्धार का काम किया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद की बचपन का नाम क्या था, ठीक है। तो फ्रेंड स्वामी दयानंद जी के बचपन का नाम क्या था दोस्तों? मूल शंकर था। ये भी प्रश्न आपको काफी बार पढ़ा चुके हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद का जन्म किस गाँव में हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे रहा है कंटारा में, या फिर टंकारापुर में, या फिर टंकारा में, या फिर भिकनटोला में। तो फ्रेंड है ये स्वामी दयानंद जी का जन्म जो ना दोस्तों कौन सा गांव में हुआ था? तो टंकारा ग्राम में हुआ था, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि अशांति से क्या होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हो नवनिर्माण, या फिर मानवता का विनाश, या फिर मानवता का कल्याण, या फिर मनुष्यता का उत्कर्ष। तो फ्रेंड ये अशांति से क्या होता है? तो मानवता का विनाश होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पचास नंबर प्रश्न जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि अपना और पराये की गणना कौन करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है दीर्घचित्त वाले लोग, या फिर ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है लघुचित्त वाले, या फिर मध्यम चित्त वाले, या फिर निम्न चित्त वाले। तो फ्रेंड अपना और पराये की गणना कौन करता है? तो लघुचित्त वाले लोग करते हैं, यानी कि जिसको हम लोग छोटे सोच वाले लोग कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना फाइनली क्लास टेन के संस्कृत का वायरल क्वेश्चन पेपर को देख चुके हैं। तो जल्दी से आप हमें कमेंट करके बताइए ये 50 परसेंट में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था। इसका जवाब जो है ना जल्दी से आप हमें इसी वीडियो में फटाफट से कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए थे ना सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट मोस्ट इंपोर्टेंट थे, इसलिए जो है ना आप एक एक क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं जानते हैं तो जल्दी से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से करके चार सौ अस्सी प्लस मार्क्स अचीव कर सके, ठीक है। तो फ्रेंड जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए ना, तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। लाइक नहीं करते आप जल्दी से, अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। और इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में जरूर शेयर कीजिएगा, जितना भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, जिनके माध्यम से जो है ना वो भी विद्यार्थी बोर्ड एग्जाम की तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से कर सके, ठीक है। तो फ्रेंड फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।